Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम जो लेके आए हैं टॉपिक वो है हमारा जो हमारा, अ, पिछली हमारी सीरीज चली हुई है redox reaction, जिसमें हम, अ, 11th का redox reaction पढ़ रहे हैं और 12th का electrochemistry, क्योंकि उसमें कुछ कॉमन चीज़ें हैं वो हम साथ में पढ़ रहे हैं। और जब हमने पिछले, अ, कुछ सीरीज थी उसमें डेनियल सेल पढ़ा था, electrochemical cell पढ़ा था, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी। और आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज सिर्फ उसको एक रिव्यू करेंगे, जो चीज़ हम पढ़ेंगे उसको अच्छे से समझेंगे, लिखने की बजाय समझना जरूरी है। आज जो, आज का जो टॉपिक होगा, अगर आपको वो कॉन्सेप्ट पता लगेगा, अच्छे से क्लियर होगा, तो आपके लिए वो जितने भी आगे न्यूमेरिकल्स उसके रिलेटेड होंगे वो हम कर पाएँगे। ठीक है, तो आज जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा electrochemical series. क्या होगी? Electrochemical series. पर electrochemical series को समझने से पहले कुछ, अ, हमारी टर्म्स हैं उनको समझना जरूरी है। वैसे तो electrochemical series क्या है, जिसमें हम क्या लेते हैं, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल लेते हैं। ठीक है, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की जो वैल्यूज दी होती हैं, ठीक है, जैसे आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा, जैसे हाइड्रोजन के ऊपर कुछ वैल्यूज दी गई हैं, हाइड्रोजन की value standard reduction potential value इस तरह, इस तरफ दी गई है, और हाइड्रोजन की जीरो है और जीरो से कुछ ऊपर है जो नेगेटिव है और जीरो से कुछ नीचे है जो पॉजिटिव है। फिलहाल यहाँ पे अभी नहीं आऊंगा, ठीक है। तो अभी उससे पहले इस चीज को समझने से पहले हमें कुछ टर्म्स, कुछ डेफिनेशंस के बारे में पता होना चाहिए कि ये रिडक्शन पोटेंशियल होता क्या है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है, सेल पोटेंशियल क्या होता है, उसे हम पहले समझेंगे, फिर उसके बाद हम electrochemical series की तरफ आएंगे। ठीक है, तो चलिए अब हम समझते हैं पहले कुछ बेसिक टर्म्स। तो जैसे मैंने कहा कि electrochemical series की, अ, जो हम बात कर रहे हैं उसकी पहले डेफिनेशन को समझते हैं, उसमें, उसमें कुछ एक, अ, टर्म आएगी, फिर उसको डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद दोबारा इसे अच्छे से समझेंगे। तो electrochemical series क्या है? Electrochemical series क्या कहती है? The arrangement of elements in order of increasing electrode potential values. कि हमने एलिमेंट्स को अरेंज किया किस तरीके से, उनकी जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यूज है इंक्रीजिंग ऑर्डर में। कैसे किया? इंक्रीजिंग ऑर्डर में, मतलब पहले माइनस से कम से ज्यादा की तरफ जा रहे हैं। कैसे जा रहे हैं? कम से ज्यादा की तरफ चलते जा रहे हैं, इंक्रीजिंग ऑर्डर। ये रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यूज है, और ये वैल्यूज स्टैंडर्ड है, इसलिए इसका नाम है स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज। ठीक है, ये सारी क्या है? इलेक्ट्रोड, अ, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यूज है। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यूज जो है हमारी वो हमने यहाँ पे दी है। पर यहाँ पे बात आई इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यूज, और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या है? मैंने कहा ना कि अभी इस डेफिनेशन के बारे में आपको नहीं पता चलेगा। पहले पता क्या होना चाहिए कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या है। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पहले इसके बारे में पता होना चाहिए। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या है, क्या होता है? The capacity of Capacity of an electrode to lose और गेन इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, कहने का मतलब क्या है, देखो मैंने क्या कहा था, मैंने क्या कहा था कि जब हमने पढ़ा था अपना, अ, electrochemistry में हम जो पिछले टॉपिक्स पढ़े थे उसमें मैंने बताया था कि हमारा electrochemical cell होता है ना, electrochemical cell होता है, फिर क्या होता है उसमें एक, एक तरफ इलेक्ट्रोड, दोनों तरफ इलेक्ट्रोड्स होते हैं, एक होता है कैथोड होता है, एक होता है एनोड होता है। तो उसमें क्या करता था, एनोड क्या करता था, लूज करता था, जो कैथोड था वो गेन करता था। तो यही चीज है, यही है the tendency, the capacity of an electrode to lose और गेन इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रोड्स की गेन करने की क्षमता या लूज करने की क्षमता, किसको, इलेक्ट्रॉन्स को। इलेक्ट्रॉन्स को लूज या गेन करने की कैपेसिटी, हर एक की अलग-अलग कैपेसिटी, कोई इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा गेन करेगा, कोई ज्यादा लूज करेगा। उस कैपेसिटी को हम क्या बोलते हैं, उस कैपेसिटी को, उस पोटेंशियल को क्या बोलते हैं, दैट इज इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। अगर, अगर, अगर जो इलेक्ट्रोड लूज करे, the capacity, the capacity of an electrode to lose, lose electrons is called, उसे क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। लूज करने की, इलेक्ट्रोड की लूज करने की कैपेसिटी को हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। अगर लूज की जगह पे मैं लिख दूँ gain of electrons, capacity of an electron to gain, to gain electrons, electrons को गेन करे अगर कोई इलेक्ट्रोड की गेन करने की क्षमता होगी, उसे हम बोलते हैं रिडक्शन पोटेंशियल। क्या बोलते हैं, रिडक्शन पोटेंशियल। तो यही चीज यहाँ पे है, हम यहाँ पे कौन सी वैल्यूज ली हुई है, रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज ली है। ठीक है, इलेक्ट्रोड की कैपेसिटी या तो वो लूज करेगा, अगर वो लूज करेगा तो वो उसकी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, उसके, उसे क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, जो सॉरी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल बोलते हैं। अगर वो गेन करता है तो वो क्या है, रिडक्शन पोटेंशियल, मतलब कैपेसिटी। इलेक्ट्रोड दो ही काम करेगा, ठीक है, या क्या करेगा, लूज करेगा या गेन करेगा। अगर लूज करेगा तो वो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, अगर गेन करेगा तो capacity to gain the electrons, that is called reduction potential. तो यही सारी वैल्यूज रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू यहाँ पे दी होती है। ठीक है, रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू, और ये वैल्यू स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं, ठीक है, जिसमें हम हाइड्रोजन को एक, हम कह सकते हैं बेस मान के चलते हैं, ठीक है, जिसकी वैल्यू क्या है, जीरो। ठीक है, तो उसके बाद अब देखो एक फिर एक डेफिनेशन क्या निकल के आती है, that is the cell potential. Cell potential, जैसे हमें पता चला कि हमारे पास इलेक्ट्रो, अ, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या था कि किसी भी इलेक्ट्रोड की capacity to lose the electrons, किसी भी उसे ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कहते हैं। अगर गेन करने की कैपेसिटी हो इलेक्ट्रॉन तो वो रिडक्शन पोटेंशियल होगा। तो <coughs> सॉरी, सेल पोटेंशियल क्या है? The difference between the electrode potential of two electrodes. दो जो हमारे जो भी इलेक्ट्रोड्स होंगे उनके इलेक्ट्रोड पोटेंशियल्स का डिफरेंस, उसे हम क्या बोलते हैं? सेल पोटेंशियल, या हम बोलते हैं ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, या बोलते हैं ईएमएफ, ठीक है, या बोलते हैं ई सेल। अगर अब देखने वाली बात है, अगर हम दोनों ही मतलब दो इलेक्ट्रोड्स लिए, दोनों के ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लें, अगर मान लो हम क्या लें, ई सेल निकालना हो या ईएमएफ निकालना हो, अगर दोनों ही इलेक्ट्रोड पोटेंशियल लें, कौन से? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, दोनों कौन से लें? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, एनोड और कैथोड का, तो हमारा फॉर्मूला क्या बनता है? E anode minus E cathode. पर हम ये नहीं लेते। कब ये कब ये कब लगेगा? जब हम क्या लेंगे, इफ ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लेंगे। फिर क्या आएगा? E cell is equal to E anode minus E cathode. जब हमारे पास ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की वैल्यूज होंगी, दोनों इलेक्ट्रोड्स की, कैथोड और एनोड की, दोनों की जो वैल्यूज होंगी वो कौन सी होगी? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की वैल्यूज हमें दी हो, तो फॉर्मूला क्या है? E anode minus E cathode. तो हमारे पास ये वैल्यूज नहीं है। हमारे पास वैल्यूज कौन सी होती हैं? हमारे पास वैल्यूज होती हैं रिडक्शन पोटेंशियल की। तो फिर फॉर्मूला चेंज होगा, फिर ई सेल कैसे निकलेगा? If, if reduction potential of two electrodes, electrodes given, अगर वो दिया हो, रिडक्शन पोटेंशियल की ये वाली वैल्यूज दी हो, तो फिर क्या लगेगा? ईएमएफ कैसे निकलेगा? ईएमएफ या ई सेल कहते हैं, ठीक है, सेल पोटेंशियल बोलते हैं। वो क्या होगा? E cathode minus E anode. अब ये कहो जी ई कैथोड क्या है, ई एनोड क्या है, ये आपको देखने के लिए आपको पिछली वीडियोस देखनी पड़ेंगी, ठीक है। अगर आपने वो अच्छे से देखी होंगी तो ये आपके लिए बहुत आसान है कि कैथोड क्या है, एनोड क्या है। नहीं पता फिर भी मैं आपको थोड़ा सा हिंट दूंगा। अब ईएमएफ कब, जब हमारे पास रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यूज आएंगी तो हम क्या करेंगे, फॉर्मूला क्या होगा? E cathode minus E anode. मतलब electrode potential, electrode reduction potential लेंगे किसका? कैथोड का और एनोड का। अब हमें डिसाइड करना पड़ेगा भाई अब हमारे पास कौन सा कैथोड होगा, कौन सा एनोड होगा।
चलो हमारे पास ठीक है रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यूज हैं, पर कौन सा कैथोड कौन सा एनोड, उस चीज को, उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हमारे पास क्या आई, दिस electrochemical series, जिसमें हम क्या लेते हैं, स्टैंडर्ड वैल्यूज लेते हैं, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज लेते हैं, जिसमें हमारे पास हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन क्या है हमारे पास यहां पे जिसकी वैल्यू जीरो है, उसके ऊपर कुछ वैल्यूज हैं और उसके नीचे कुछ वैल्यूज है। अब हम आते हैं डेफिनेशन पे, ठीक है। पहले तो ये आपको बेसिक टर्म्स पता चल गई। अब हम आते हैं यहां पे, क्या कहती है कि arrangement of elements in order of increasing electrode potential values. Increasing electrode potential values के बेसिस पे हमने उन्हें अरेंज किया है एलिमेंट्स को, ठीक है। हाइड्रोजन जीरो, उसके ऊपर कुछ वैल्यूज, नीचे कुछ वैल्यूज, ठीक है। अब ये क्या शो कर रही है, ये वैल्यूज क्या शो कर रही है, क्या पता चलता है इनमें से। चलो अब हम फिर बेसिक सी चीजें, चीजों पे आते हैं। आप देखना ऑक्सीडेशन क्या होती है, ध्यान से, वही चीजें कॉन्सेप्ट, पुराने कॉन्सेप्ट जिन्होंने, जिन्होंने यहां से वीडियो देखनी शुरू की है उनके लिए मैं बता रहा हूं, ठीक है, हिंट दे रहा हूं। ऑक्सीडेशन क्या है, पहले ऑक्सीडेशन क्या होती है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है जी, इलेक्ट्रॉन लूज करना है। रिडक्शन क्या है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, ठीक है। अब जो ऑक्सीडेशन है, जो ऑक्सीडेशन करता है वो क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट, ये भी मैंने बताया था। जो रिडक्शन करता है वो रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है, वो क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ये चीजें काम आएंगी अभी यहां पे, ठीक है। मतलब जो ऑक्सीडेशन कर रहा है वो क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट है, जो रिडक्शन कर रहा है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, उलट। ये नहीं सोचना, ये कंफ्यूज नहीं होना कि ये ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, नो, ऑक्सीडेशन का मतलब इलेक्ट्रॉन लूज करना, पर वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं है, रिड्यूसिंग एजेंट है। रिडक्शन मतलब गेन करना इलेक्ट्रॉन्स, जैसे मैंने बताया भी था आपको, rig oil, reduction is gain, oxidation is lose, reduction is gain, oxidation is loss of electrons. अब यहां पे क्या, ऑक्सीडेशन में लूज किया, रिडक्शन में गेन किया, ऑक्सीडेशन वाला रिड्यूसिंग एजेंट है, रिडक्शन वाला ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है, यहां तक क्लियर। फिर उसके बाद अब हम यहां पे क्या करें, अब हम बताएं कि इनमें से कौन सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट है। अब ये चीज देख, अच्छा एक और चीज, जैसे मैंने कहा था कि जो ऑक्सीडेशन करता है ना, जो ऑक्सीडेशन करता है वो क्या होता है, कैथोड, सॉरी एनोड। ऑक्सीडेशन वाला क्या होता है, एनोड।
रिडक्शन कहां पे होती है? रिडक्शन कहां पे होती है? कैथोड। अब ये सारी चीजें पता चल रही हैं हमें, ये कैसे आप समझो, ये वहां पे आएगा। ऑक्सीडेशन कहां पे होती है? एनोड पे। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या था? इलेक्ट्रॉन लूज करना। रिडक्शन कहां पे होती है? कैथोड पे। और रिडक्शन का मतलब क्या होता है? गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो रिडक्शन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, ठीक है। अब यहां पे अब कुछ फिर वैल्यूज आ गई हमारे पास। हाइड्रोजन को हमने जीरो मान लिया। हाइड्रोजन को हम एक स्टैंडर्ड क्यों मान रहे हैं? इसे हम बोलते हैं स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड मानते हैं, ठीक है। शी और नी, नॉर्मल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड और, अ, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, ठीक है। ये टा-, ये क्या करता है? ये लूज भी कर सकता है इलेक्ट्रॉन्स और गेन भी कर सकता है। टाइम आने पे वो डिपेंड करेगा कि उसके साथ जुड़ा कौन है, ठीक है। अगर उसके साथ जिसके साथ वो जुड़ा है, electrochemical cell जो बनाया था हमने, अगर वो ऑक्सीडेशन वाले के साथ जुड़ा है तो खुद क्या करेगा? रिडक्शन, ठीक है। अगर वो रिडक्शन वाले के साथ जुड़ा है तो खुद क्या करेगा? ऑक्सीडेशन। मतलब टाइम आने पे वो बदल जाएगा, ठीक है, चेंज हो जाएगा। तो हाइड्रोजन को हमने स्टैंडर्ड मान लिया। अब कुछ वैल्यूज हमारी ये क्या है, ऊपर नेगेटिव और यहां पे जैसे जैसे नीचे आ रहे हैं बढ़ती जा रही है वैल्यूज, जैसे जैसे नीचे आ रहे हैं बढ़ती जा रही है। बढ़ती जाने का मतलब क्या है? यहां बढ़ रही हैं, यहां पे ऐसे यहां पे बढ़ रही हैं, मतलब जितना ज्यादा च-, हम कह सकते हैं पॉजिटिव बढ़ेगा, पॉजिटिव वैल्यूज बढ़ेंगी, जितनी ज्यादा बढ़ेंगी पॉजिटिव वैल्यूज, इसका मतलब कि इलेक्ट्रॉन्स वो ज्यादा गेन करेगा। इलेक्ट्रॉन्स क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन्स क्या करेगा? वो गेन करेगा। तो गेन करेगा, ये देखो, ये इसका मतलब सबसे ज्यादा वैल्यू किसकी प्लस में इसकी है, यहां पर माइनस की है। ध्यान से समझना, इसकी प्लस में वैल्यूज है, इसका मतलब ये क्या करेगा? गेन करेगा, ठीक है, ये गेन कर रहा होगा, ठीक है। अब मैंने बताया कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट, आप खुद ही बता दोगे। अब ये वाला मतलब जितनी ज्यादा पॉजिटिव वैल्यू उतनी ज्यादा वो इलेक्ट्रॉन्स को गेन करेगा, टू गेट रिड्यूस्ड, ठीक है। गेन करेगा, ठीक है, गेन करेगा इलेक्ट्रॉन्स, मतलब वो क्या करेगा? रिडक्शन करेगा, ठीक है। पर रिडक्शन वाले को क्या बोलते हैं? रिडक्शन वाले को क्या बोलते हैं? रिड्यूसिंग एजेंट नहीं, मैंने भी बताया रिडक्शन वाला रिड्यूसिंग एजेंट नहीं, वो क्या? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। इसका मतलब ये क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, वो भी क्या होगा? स्ट्रॉन्गेस्ट, सही है। इसका मतलब फ्लोरीन क्या है? स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। क्या होगा? Strongest oxidising agent. Oxidising agent मतलब गेन करना इलेक्ट्रॉन्स को, इलेक्ट्रॉन्स को गेन करना, ठीक है। तो गेन करने को क्या बोलते हैं? रिडक्शन। पर होता क्या वो? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। इसका मतलब fluorine, fluorine is the strongest oxidising agent, ठीक है। जितनी ज्यादा ज्यादा पॉजिटिव वैल्यू, उस, उसका मतलब उतना ज्यादा रिडक्शन जो हम कह सकते हैं रिडक्शन ज्यादा करेगा, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा मतलब उतना ज्यादा वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट स्ट्रांग होगा। ठीक है, अब ये अगर स्ट्रांग है, स्ट्रांग होगा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये स्ट्रांग होगा यहां पे, तो यहां पे क्या होगा, यहां पे क्या होगा, ये वाला ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वीक हो जाएगा ना, वीक हो जाएगा, ये वीक होगा। फिर वीक होगा तो स्ट्रांग क्या होगा, स्ट्रांग क्या होगा, स्ट्रांग क्या होगा, स्ट्रांग होगा, स्ट्रांग होगा रिड्यूसिंग एजेंट स्ट्रांग बनेगा। इसको भी बेचारे को स्ट्रांग बना देते हैं ना। ये क्या है, ये क्या है, वीक। अगर वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो स्ट्रांग क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट। कहो जी फिर रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट क्या है, ये वाला जो लूज करता है क्या, इलेक्ट्रॉन्स। इसका मतलब इसकी टेंडेंसी हमेशा ये रहेगी कि ये करे, क्या करे, लूज करे electrons, lose, loss of electrons, lose करेगा। इसकी टेंडेंसी हमेशा रहेगी कि ये इलेक्ट्रॉन्स को क्या करे, लूज करे, लूज करे। सबसे पहले ये लूज करेगा ना, फटाफट लूज करेगा। लूज करने का मतलब ये ऑक्सीडेशन करेगा, ऑक्सीडेशन का मतलब रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है। तो रिड्यूसिंग एजेंट भी कौन सा, स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट। इसका मतलब अगर ये रिड्यूसिंग एजेंट की बात करें तो ये क्या होगा, weak reducing agent. Fluorine oxidising agent strong है पर रिड्यूसिंग एजेंट क्या होगा, वीक होगा। मतलब ये नहीं चाहेगा कि लूज करे, फ्लोरीन थोड़ी चाहता है लूज करे इलेक्ट्रॉन्स। फ्लोरीन का, फ्लोरीन क्या कहता है, मेरी तरफ इलेक्ट्रॉन्स आ जाए। तो लिथियम क्या कहता है, इलेक्ट्रॉन्स मैं दे दूं, मैं क्या करूं, इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स को लूज करूं। तो अगर लूज करेगा तो मतलब क्या है, लूज करने का मतलब ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन का मतलब क्या है, वो रिड्यूसिंग एजेंट स्ट्रांग होगा। ये क्या है, स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट। सो इससे क्या पता चला कि जितनी ज्यादा हमारी पॉजिटिव वैल्यू होगी, जितनी ज्यादा पॉजिटिव वैल्यू होगी तो वो reducing, sorry oxidising agent strong होगा। जितनी ज्यादा नेगेटिव में वैल्यू होगी माइनस में, उतना ज्यादा वो स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होगा। क्या होगा, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होगा, मतलब वो क्या करेगा, लूज करेगा। अब फिर यहां से भी एक चीज निकल के आती है हमारे पास, कंसेप्ट समझो, समझने वाली चीज है, लिखने वाली आप नोट्स बना सकते हो। अब देखो, अब कैसे पता चलेगा कैथोड कौन है, एनोड कौन है? जिसकी वैल्यू यहां पे अगर देखें, इधर करके देख लेते हैं, ये वाली क्या है, इधर ये एनोड हो जाएंगे, फिर नेगेटिव वाले इसके नीचे वाले कैथोड मान लेते हैं।
इसका मतलब जिसकी वैल्यू नेगेटिव में है उसकी वैल्यू हम क्या मान लेते हैं, एनोड उसे मान लेते हैं, क्योंकि एनोड क्या होता है, एनोड पे क्या होती है, हमेशा ऑक्सीडेशन होती है। तो ये सारे क्या कर रहे हैं, ऑक्सीडेशन ही कर रहे हैं। नीचे वाले क्या कर रहे हैं, रिडक्शन कर रहे हैं। इसका मतलब वो क्या होंगे, कैथोड होंगे। पर मान के हमेशा ये चलते रहना, मतलब अगर ये दोनों को भी कंपेयर कर रहे हैं तो ऊपर वाला क्या मानेंगे हम, एनोड, नीचे वाला क्या मानेंगे, कैथोड। कोई भी दो ले लो, ये दो ले लो, अगर ये भी दो लेंगे तो इसमें भी क्या आएगा, ये वाला कैथोड, ये वाला एनोड। ये और ये ले लो, कोई भी ले लो, ये कॉपर और सोडियम ले लो, कॉपर क्या बन जाएगा, कैथोड, ये क्या बन जाएगा, एनोड। ठीक है, जिसकी वैल्यू कम होगी, सीधा याद रखो, जिसकी वैल्यू कम होगी, चाहे माइनस में हो चाहे पॉजिटिव कुछ भी हो, जिसकी वैल्यू कम वो, वो क्या रहेगा, एनोड। मतलब वो क्या कर रहा है, लूज कर रहा है इलेक्ट्रॉन्स, वो क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर रहा है। तो वो लूज करने वाला हमेशा क्या होता है, ऑक्सीडेशन करता है, मतलब वो क्या है, एनोड। जो गेन करेगा वो क्या होगा, कैथोड। इसका मतलब, कहने का मतलब जितनी ज्यादा वैल्यू ज्यादा होगी पॉजिटिव में चली जाएगी, उसके साथ दूसरे वाले की वैल्यू उससे कम होगी, जिसकी वैल्यू ज्यादा होगी वो कैथोड बन जाएगा। वो क्या बन जाएगा, कैथोड। क्यों? क्योंकि जितनी ज्यादा पॉजिटिव वैल्यू होती है उतनी ज्यादा वो गेन करता है। इलेक्ट्रॉन्स क्या करता है, वो गेन करेगा, मतलब रिडक्शन करेगा। क्या करेगा, रिडक्शन करेगा। तो रिडक्शन वाला कैथोड होता है। इसका मतलब ये वाला नीचे वाले जो होंगे वो कैथोड बनते जाएंगे, ऊपर वाले क्या होंगे, एनोड होंगे। तो जैसे भी कोई भी कंपेयर करो, ये ले लो, ये कॉपर ले लिया और ये जिंक ले लिया, अब ये नीचे है और ये ऊपर आ गया, नीचे वाला कैथोड लेंगे क्योंकि इसकी वैल्यू ज्यादा है, इसकी वैल्यू माइनस में कम है, तो ये क्या लेंगे, एनोड लेंगे। ठीक है, ठीक है। तो फिर यहां पे वही ई सेल बनेगा हमारा, वही क्या बनेगा, E cell, E cathode minus E anode. ठीक है, तो मान लो सपोज हमारे पास, अगर मान लो मैंने कहा कॉपर और जिंक है, अब कॉपर और जिंक अगर दो हमारे पास, अगर पूरा सेल बना कॉपर और जिंक का सेल है, तो हम किसकी वैल्यू लेंगे? मान लो ये कॉपर की वैल्यू दी है और जिंक की वैल्यू दी है। अब कैथोड क्या बनेगा यहाँ पे, कैथोड क्या होगा, कॉपर ही होगा क्योंकि वो गेन कर रहा है। इसका मतलब इसकी वैल्यू हम ले लेते हैं point three four minus anode क्या बन जाएगा, ये वाला बन जाएगा, इसकी वैल्यू क्या आएगी, माइनस पॉइंट सेवन सिक्स। ठीक है, तो हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, ठीक है, हमारी value point three four plus point seven six, कितनी आ गई, point seven six, point three four, तो हमारी क्या आ गई, one point one zero volt हमारी वैल्यू आ जाएगी पॉजिटिव में, मतलब ई सेल की वैल्यू पॉजिटिव आ जाएगी।
ठीक है, तो इसके रिलेटेड, इसके रिलेटेड electrochemical series के रिलेटेड आपको हमारी कुछ एप्लीकेशंस आएंगी, अगले लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो फिलहाल आपको मैं ओवरऑल बता दूं तो ये क्या है, electrochemical series क्या है, ये किसके किसके ऊपर बेस्ड है, on the basis of, based on standard reduction potential values. ठीक है, ये एसआरपी वैल्यू दी है, रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज दी गई है। इसको मान के हम देख के हम क्या निकालेंगे, ई सेल निकालेंगे। ई सेल क्या होता है, E cathode minus E anode. Cathode कौन है, एनोड कौन है, वो मैंने बता दिया। जिसकी वैल्यू ज्यादा पॉजिटिव में वैल्यू वो कैथोड, जिसकी वैल्यू माइनस में है मतलब कम वैल्यू है, मतलब दोनों माइनस भी ले सकते हैं, ये दोनों माइनस भी ले सकते हैं, ये मान लो ये भी ले सकते हैं, मान लो कि ये ले लिया हमने, जिंक ले लिया और ये कैडमियम ले लिया। अब नीचे कौन है, ये, इसकी वैल्यू ज्यादा ना, इसकी वैल्यू ज्यादा तो ये क्या लेंगे कैथोड, इसकी वैल्यू कम है इसको लेंगे एनोड। मतलब जिसकी वैल्यू ज्यादा वो कैथोड, जिसकी वैल्यू कम उसकी, उसको मानेंगे एनोड। तो यहाँ पे कैथोड और एनोड की वैल्यू पुट करके हम ई सेल को निकाल सकेंगे, ईएमएफ को फाइंड आउट कर सकेंगे। तो ये है हमारा electrochemical series का बेसिक कॉन्सेप्ट। ठीक है, इसे आप एक दो बार वीडियो को दोबारा देखें अगर आपको सही ढंग से समझ नहीं आया होगा पहली बार में, ठीक है, थोड़ा कंफ्यूजिंग भी है, पर अगर आप एक दो बार देखोगे तो आपको ये आसान लगेगा। ठीक है, तो इस ये कंफ्यूजन कब क्रिएट करेगा, जब आपको कुछ बेसिक कंसेप्ट नहीं पता होंगे, ऑक्सीडेशन क्या होती है, रिडक्शन क्या होती है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट, ये चीजें नहीं पता होंगी, फिर ये मुश्किल खड़ी करेगा। ठीक है, अगर आपने वो पुरानी वीडियोस देखी है ना, सीक्वेंस में देखते आ रहे हो, तो ये टॉपिक बहुत आसान होने वाला है। तो इसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, इनकी एप्लीकेशंस करेंगे, न्यूमेरिकल्स करेंगे। ठीक है, तो आज फिलहाल आज के लिए बस इतना ही था। हम दोबारा नई वीडियो में हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। Thank you, good bye, take care.